sv nature vlog में आपका एक बार फिर से स्वागत करते हैं और आज हम बात करेंगे कबाड़ से जुगाड़ की गार्डनिंग की, अर्थात अपने गार्डनिंग के बजट को जीरो करने पर। जीरो बजट गार्डनिंग भी पॉसिबल है अगर हम गार्डन में अपनी थोड़ी सी क्रिएटिविटी दिखाते हैं। तो देखिए ये हमारा कितना बड़ा टमाटो का प्लांट है जिसको हमने छोटे से प्लास्टिक पॉट में लगा रखा है। ये देखिए मैं अपने हाथ से दिखाने की कोशिश करता हूँ कितना छोटा प्लास्टिक पॉट है और इसके कितने भाग में मिट्टी है बस। और उसके नीचे के भाग को आप देख रहे होंगे कि जब मिट्टी है तो नीचे के भाग में क्यों नहीं है, तो ये इसका वाटर कैप है। तो ये देखिएगा हमारे इस प्लांट में फ्रूट्स भी आना स्टार्ट हो गए हैं। ये देखिए टमाटो फ्रूट्स है और इस पर फ्लावरिंग कितनी अच्छी है। और इस प्लांट्स का स्टेम देखिए आप कितना हेल्थी स्टेम है और ये इसी तरह के हमारे इस प्लास्टिक पॉट में लगा हुआ है। हमने इस तरह की ये अपने वाटर की जो यूज़ हो चुकी वाटर बॉटल्स हैं उनको कबाड़ में फेंकने की बजाय इसको यूज़ किया है। इसके एक बटे चार भाग को हमने वाटर कैप की तरह यूज़ किया है और तीन बटे चार भाग में मिट्टी भर के उसमें प्लांट्स लगाया है। उसके नीचे के हिस्से में हम एक यूज्ड कॉटन कपड़े को लगा देते हैं जिससे इसकी वाटरिंग होती रहती है रसारोहण से। ये देखिए हमने इसी मेथड में ये एक अपना गांठ गोभी का पौधा लगाया है और इस पे गांठ गोभी बनना स्टार्ट हो गई हैं। मतलब ये हमने एक एक्सपेरिमेंट करके देखा था यूट्यूब से ही देखे, जो अब हमें लगभग लगभग सक्सेस होता दिख रहा है और इसकी सक्सेस भी काफ़ी खुश करती है हमें। ये देखिएगा ये हमने 600 सौ एम एल सॉफ्ट ड्रिंक की बॉटल में लगाया हुआ है और ये हमारा नागदौन का पौधा है जो बिल्कुल ही स्वस्थ है और कितना बड़ा है, कितनी कम मिट्टी के साथ, और ये जीवित है। देखिएगा हमारे तमाम पौधे इन पॉट्स में लगे हुए हैं और ये हमने एक एक्सपेरिमेंट करके देखा था कि क्या इस तरह से हम भी गार्डनिंग में अपने जो बजट है उसको कहीं कम कर सकते हैं। और ये हम इसमें थोड़ा सा अपना इसी बॉटल में हम इसका फर्टिलाइज़र, पील फर्टिलाइज़र या अपना काऊ डंग फर्टिलाइज़र जो लिक्विड फॉर्म में बनाते हैं वो भी बना लेते हैं और उसको हम थोड़ा-थोड़ा इसमें हम डाल देते हैं। जब हम वाटरिंग करते हैं तो इसमें जो एक्स्ट्रा वाटरिंग होती है वो अदर पॉट्स में जो प्लांट पॉट होते हैं उनमें हम ड्रेनेज हॉल बनाते हैं, तो अगर हमसे एक्स्ट्रा वाटरिंग हो जाए तो वो ड्रेनेज हॉल के ज़रिए निकल जाती है। लेकिन इसमें हमारा एक भी बूंद वाटर वेस्ट नहीं होता है। इसमें ड्रेनेज हॉल के ज़रिए ये वाटरिंग नीचे वाटर कैप में एकत्रित हो जाती है और फिर उसी वाटर को पौधा दोबारा से यूज़ करता रहता है। ये देखिएगा इस तरह के अगर हम गमले में जैसे ही हम वाटर डालते हैं और सपोज that अगर एक्स्ट्रा वाटरिंग है तो नीचे जो ड्रेनेज हॉल है उनसे पानी नीचे आ जाता है। लेकिन इस तरह के जो हमने ये कबाड़ से अपने गमले बनाए हैं उसमें एक्स्ट्रा वाटरिंग हमारे वाटर कैप में आ जाती है, अर्थात हमारा वाटर वेस्ट नहीं होता है। और देखिए हमारे इस पौधे पे कितने अच्छे फ्लावर और फ्रूट्स बन चुके हैं और इधर भी देखिएगा फ्रूट्स एंड फ्लावर बन चुके हैं। और अब देखिएगा हमारे इस प्लांट्स पे भी ये देखिएगा ये दो अलग।